भाई साहब एक बात कहना है आप सभी से, आप sharukh khan के किसी भी मूवी का सॉन्ग उठा लीजिए, वह चाहे नाइन्टीज़ हो, ट्वेंटी हो या फिर 2010 या 2010 के बाद की कोई भी सॉन्ग अगर आप उठा लीजिए, हर एक सॉन्ग इनका ब्लॉकबस्टर है। आज भी तकरीबन 20 साल, 25 साल, 30 साल बाद भी इनके सॉन्ग को उसी तरह, उसी तरीके से लोग सुनते हैं जो पिछले कई साल पहले सुनते थे। तो कहीं ना कहीं sharukh khan का क्रेज़ और sharukh khan का स्टारडम तो भाई है ही। लेकिन दोस्तों jawan movie का अभी तक दो सॉन्ग आ चुका है और आज तीसरा सॉन्ग आना है, आज तीसरा सॉन्ग आना है। लेकिन दोस्तों आप सच सच बताइएगा, अपने दिल पे हाथ रखकर सच बताइएगा कि दोस्तों क्या दो सॉन्ग अभी तक जो jawan movie का आया है, क्या आपको उस सॉन्ग को सुनने के बाद आप सेटिस्फाई हैं, आपको वो मज़ा आया? और दोस्तों अगर आपने sharukh khan की मूवी पठान देखी होगी, उसमें जितने भी सॉन्ग हैं भाई साहब, आज अभी तकरीबन सात आठ महीनों में हर सॉन्ग पर लगभग 600-700 मिलियन से ज़्यादा का व्यू आ चुका है सिर्फ ऑफिशियल चैनल पर। अगर सभी चीज़ों को मिला दिया जाए तो कहीं ना कहीं बिलियंस व्यू आ चुके हैं। और भाई साहब हर एक सॉन्ग सुपर डुपर हिट है, कितनी भी बार सुनो आप बोर नहीं होंगे। लेकिन दोस्तों jawan का अभी तक दो सॉन्ग आया है, लेकिन कहीं ना कहीं दोनों सॉन्ग अगर आपने सुने होंगे तो आपको वो वाइब नहीं आया होगा और वो दोनों सॉन्ग पे अच्छा खासा व्यू भी नहीं आया है। तो दोस्तों सॉन्ग के मामले में मुझे जो पर्सनल लग रहा है अभी तक कि jawan movie का उतना ज़्यादा अच्छा सॉन्ग नहीं आया है जिसको एक से ज़्यादा बार सुना जा सके, जिस पे उस सॉन्ग पर आप डांस कर सकें, जिसको आप इंजॉय कर सकें, ऐसा सॉन्ग अभी तक नहीं आया है। जो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा पर्सनल लगता है कि भाई साहब सॉन्ग के मामले में यह मूवी थोड़ा सा लो जा सकती है, सॉन्ग के मामले में या कहीं ना कहीं सुपर हिट नहीं साबित हो रही है। लेकिन भाई साहब सॉन्ग ही सब कुछ है ऐसा नहीं मान सकते। वैसे फिलहाल मूवी तो अच्छी होने वाली तो सब जानते हैं, क्योंकि इस मूवी के डायरेक्टर हैं साउथ के बहुत ही बड़े डायरेक्टर एटली कुमार और इसमें भाई साहब sharukh khan है, तो मूवी तो सुपर डुपर हिट है, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन भाई साहब अगर सॉन्ग की बात करें तो कहीं ना कहीं आपको थोड़ा निराश कर ही देती हैं। लेकिन जब इस मूवी का अनाउंसमेंट हुआ था और जब इस मूवी का एक, एक महीने पहले जो एक प्रीव्यू आया था, उसको एज अ ट्रेलर भी कह सकते हैं, उसके बाद इस मूवी का क्रेज़ तो भाई साहब बहुत ही ज़्यादा हो गया था। लेकिन सिर्फ अनाउंसमेंट और प्रीव्यू वीडियो के बाद ही इसका क्रेज़ ज़्यादा बढ़ा। इसके सॉन्ग को लेकर कोई ज़्यादा एक्साइटमेंट लोगों के अंदर नहीं है। मैंने किसी को ये नहीं देखा कि इस सॉन्ग पर किसी ने रील बनाया हो या फिर किसी ने वीडियो बना के अपलोड किया हो, सभी लोग शांत। खैर ये तो सॉन्ग की बात है, सॉन्ग से हम किसी मूवी को जज नहीं कर सकते। इसका ट्रेलर बहुत ही जल्द आने वाला है, तो दोस्तों देखेंगे कि आया ट्रेलर के बाद इस मूवी का क्रेज़ और ज़्यादा बढ़ता है या नहीं। अगर दोस्तों ट्रेलर शानदार होगा, अगर ज़बरदस्त होगा, तो कहीं ना कहीं मूवी पर बहुत ही पॉजिटिव इंपैक्ट पड़ने वाला है। और अगर ट्रेलर उतना अच्छा नहीं भी होता है तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। ये sharukh khan की मूवी है, ये तो भाई साहब आराम से सुपर डुपर हिट तो हो ही जाएगी। लेकिन दोस्तों ट्रेलर को आप हल्के में नहीं ले सकते, क्योंकि ट्रेलर से भी बहुत ही ज़्यादा फर्क पड़ने वाला है। तो दोस्तों देखेंगे ट्रेलर के बाद कि ट्रेलर कैसा है, वो तो बात की बात है, लेकिन सॉन्ग के मामले में ये कहीं ना कहीं थोड़ा निराश कर देती है। आपका क्या राय है, आपको सॉन्ग पसंद आया या फिर कहीं ना कहीं वो वाला वाइब नहीं दे रहा है जो पठान के वक्त सभी सॉन्ग का वाइब था? आपका जो भी राय है आप जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।